जय श्री राम, जय पुरुषराम, वंदे मातरम, जय बिहार, भारत माता की जय। दोस्तों, जो मैं टॉपिक अभी आपके सामने लेके आया हूं, उस टॉपिक पे मुझे लगा कि जरूर एक इंसान को जवाब देना चाहिए जो इंसान एक हमारे जैसे फैन को ट्रोल करती है, स्लैम करती है इंस्टाग्राम पे। शायद वो फैन उसी इंसान का है जिस इंसान ने ट्रोल किया है। मैं ऋचा चड्ढा की बात कर रहा हूं। She called herself as a friend of Sushant Singh Rajput. आप सुशांत सिंह राजपूत के फ्रेंड कहलाते हो अपने आप में, और आपको शर्म नहीं आती है कि आप अपने फैन और सुशांत सिंह राजपूत के फैन को ट्रोल करते हो, स्लैम करते हो। Don't you think so? क्या कहा आपने? आपसे एक इंसान, एक फैन, हो सकता है वो फैन आपका ही हो। जब इंस्टाग्राम पे आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है तो शायद हो सकता है कि वो फैन आपका हो या सुशांत सिंह राजपूत का हो। अगर वो सुशांत सिंह राजपूत का फैन है और सुशांत सिंह राजपूत आपका अगर फ्रेंड है, अगर आपसे कोई सुशांत सिंह राजपूत का अगर फैन क्वेश्चन करता है तो आपका प्रॉपर एक जवाब देना बनता है। और क्या क्वेश्चन पूछ लिया आपसे, क्या क्वेश्चन पूछ लिया दोस्तों? मैं आपके सामने मैं वो क्वेश्चन आपके सामने रख रहा हूं और दिखा रहा हूं कि क्या क्वेश्चन पूछा ऋचा चड्ढा से एक मेरे आपके जैसे फैन ने, ठीक है। और उस पर ऋचा चड्ढा क्या जवाब देती है और ऋचा चड्ढा कैसे बोल रही है वो भी आप देख लो। मैं आपको दिखाता हूं लाइव। मैडम मैडम एक तो आप फोटो अपलोड करते हो, ये दिखाते हो कि you are so good friend of Sushant Singh Rajput and you are missing him as no one is missing like the way you are, right? What what do you think? Posting a photo with that person who is not alive anymore in this world is showing that only you are the person who think about him? No, आपको नहीं पता है शायद कि हम कितने फैंस हैं सुशांत सिंह राजपूत के, और आप एक फोटोग्राफ डालते हो और उसमें आप क्या लिखते हो, मैं पढ़ के सुनाता हूं। Whatever caused you this unbearable pain, I'm sorry. Please respect this privacy of the grieving family. Don't share pictures having empathy. आप एक ऐसा फोटोग्राफ डालते हो, ठीक है, सुशांत सिंह राजपूत के बारे में, ठीक है। अरे आप एक फोटोग्राफ डाल सकते हो तो आप खुल के क्यों नहीं सामने आ रहे हो? आपके जैसे फ्रेंड सुशांत सिंह राजपूत के खुलकर क्यों नहीं सामने आ रहे हैं? चलो मैं आपके जो आप जो स्लैम की हो, किस क्वेश्चन पे स्लैम की हो वो भी मैं लोगों को बता देता हूं। देखो, आप इस फोटोग्राफ को और इसी फोटोग्राफ के ऊपर जो एक क्वेश्चन पूछा गया आपके और मेरे जैसे फैन के द्वारा, वो मैं क्वेश्चन आपके सामने रख रहा हूं। और ये क्वेश्चन ये है कि why are you people so silent about seeking justice for Sushant? Had you all kept so silent if it had occurred with you? ये क्वेश्चन मार्क। ऐसा ही बस बस इतना छोटा सा एक क्वेश्चन एक मेरे आपके जैसे फैन ने ऋचा चड्ढा से इस फोटोग्राफ के ऊपर पूछा, जिसका जवाब देते हुए ऋचा चड्ढा ने कहा, देखो जो मैं पढ़ के आपको सुना देता हूं।
Richa Chadha का जवाब है, how dare you suggest that? You know that the police is investigating the matter and everyone is cooperating by providing statements and clues. Calling out the harassment by trolls on social media, she said, trolls like you ignore the role of mental health in the scenario, going after his real friends, harassing them. For what? And you call yourself a doctor? What if someone kills themselves because of trolls like you? Should you be booked for amendment to suicide? Fuck off, please, for insisting that one at all is keeping quiet. You are a disgrace to his memory, she concluded. ऐसा कुछ उन्होंने रिप्लाई दिया है उस फैन को। ऋचा चड्ढा जी, पहली बात तो ये कि अब आपसे कहूं क्या, ऋचा चड्ढा जी, अब आपसे कहूं क्या, वुमेन को रिस्पेक्ट देना हम लोग जानते हैं, लेकिन शायद इस बॉलीवुड ने आपको ये पढ़ा दिया है, ये लिखा दिया है कि शायद आप किसी भी फैन को, आप लोग, अब मैं आपकी प्रॉब्लम नहीं है ये पूरे बॉलीवुड की प्रॉब्लम है कि शायद आप लोग फैंस को गटर का कीड़ा समझ लिए हो, ठीक है, गटर का कीड़ा समझ लिए हो क्या मतलब, कुछ भी आप लोग दे दो जवाब और फैंस आपके सुनते रह जाए, right. See this answer from me and this answer from Bihar, right, and this answer from whole India. Mind your language, the way you are speaking, you should use a proper manner, right? आपकी बहुत रिस्पेक्ट तब की जा सकती है जब आप एक अपने डिग्निटी को मेंटेन कर सकते हो। मेरा एक सजेशन है आपको, और प्लीज ऐसे ट्रोल्स मत किया करो। मेरा एक बहुत ही प्यारा सजेशन आपके लिए, ठीक है, क्योंकि अभी जो दर्द आपके अंदर है ना वो शायद दिखे ना दिखे, क्योंकि आप लोग सामने नहीं आ रहे हो, लेकिन हमारे अंदर जो दर्द है ना उसको लेकर के हम सामने आए हैं और लोगों के सामने आए हैं। और हर एक इंसान, आप शायद हर दिन हर लोगों से इंटरेक्ट नहीं होते हैं, लेकिन हम लोग हर दिन हर किसी से इंटरेक्ट होते हैं, तो लोगों का दर्द क्या है वो हम लोग समझते हैं, ठीक है। तो आप जो चीज कर रहे हो ना, ऐसी चीजों को अवॉइड करो, और अगर आपको आना है ना तो आप खुल करके सामने आओ, and don't show that you guys are cooperating with the investigating officers of Mumbai police, right. ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं दिख रही है, ये आपका, आप चाहो या ना चाहो, आपको अगर पुलिस वाले बुलाएंगे ना तो आपको जाना ही पड़ेगा, and that is why you guys are going. क्यों वैसे आप क्यों नहीं आप आ रहे हो सामने? आपको डर लगता है कि शायद आपका फ्यूचर बॉलीवुड में खराब ना हो जाए, आपको डर लगता है कि शायद आपको अगली मूवी ना मिले, आपको डर लगता है शायद कि आपके और आपके साथ आपके जो हस्बैंड है अली फजल, उनका भी करियर खराब ना हो जाए, चौपट ना हो जाए, क्योंकि जो भी अभी इसके अगेंस्ट बोलेगा, जो भी इसके अगेंस्ट बोलेगा उसका बॉलीवुड में करियर तो खराब हो ही जाने वाला है, क्योंकि बड़े बड़े माफिया लोग इस बीच में हैं। आप लोग कैसे आ सकते हो? आप लोग जस्ट फ्रेंड के नाम पे कलंक हो। मैं आप लोगों से बता रहा हूं, मैंने पिछली वीडियो में बोला था कि अगर फैन हो ना तो be a real friend and think about their family first.
Then you will become a real friend. If not, then don't show your sympathy, a fake sympathy, right? And we don't need your fake sympathy. And don't ever try to post your photographs on social media if you cannot cooperate with any fans of Sushant Singh Rajput, right? And this is a point, this is the thing which I am telling you, this is my feeling, this is my perception, and it would be a perception of any fan whosoever are connected to me and whosoever are the fan of Sushant Singh Rajput. भाइयों, आप चीज आपको मैंने इसलिए शेयर किया क्योंकि ये मेरे अंदर की फीलिंग थी और मैं इस फीलिंग को दाब कर अपने अंदर नहीं रख सकता। और आज के डेट में मैं कुछ भी, जो भी चीज मेरे सामने आएगी ना, उस चीज को मैं दाब के नहीं रख सकता हूँ। सो that कि आप लोग भी समझ सको कि what is the power of a fan, what is the power of a fan. You should raise your voice. I am raising my voice. Cooperate with me and share these kind of videos to all, to all whosoever are not aware about the kind of people are in the Bollywood. Till then, take care. Bye bye. Vande Mataram. Jai Shri Ram, Jai Parshuram, Jai Bharat, Jai Bihar.